दूसरा राजा चौथा अध्याय उसकी पहली आयत हम पढ़ेंगे। वहां पर कुछ लिखा है कि भविष्यवक्ताओं के चेलों की पत्नियों में से एक स्त्री ने एलीसा की दुहाई देकर कहा, एक विधवा स्त्री थी और परमेश्वर के दास से दुहाई देकर कहती, तेरा दास अर्थात मेरा पति मर गया है और तू जानता है कि वह यहोवा का भय मानने वाला था और मैं भी यहोवा का भय मानती हूँ, ऐसा उसका कहना है, जिसका वह कर्जदार था और वह आया है और मेरे दोनों पुत्रों को अपने साथ अपना दास बनाने के लिए ले जाने के लिए वो आया है। आगे पढ़िए दूसरी आयत में सही से। एलीसा ने उससे पूछा, मैं तेरे लिए क्या करूं? वह स्त्री है, एक विधवा स्त्री है जो कर्जदार है और उसका पति भी नहीं है, पर उसके दो बच्चे हैं शायद, और वो पत-, जो कर्जदार है तो कर्ज वाले आकर उस विधवा स्त्री से कर्ज अर्थात पैसे को मांग रहे, उसके पास पैसे हैं नहीं और उनके बच्चों को लेके जाना चाहते हैं। उस टाइम में वो परेशान है और क्या कहती है, एलीसा ने उससे पूछा, एलीसा परमेश्वर का दास है, मैं तेरे लिए क्या करूं? मुझसे कह कि तेरे घर में क्या है। उसने कहा, तेरी दासी के घर में एक हांडी तेल को छोड़ और कुछ भी नहीं है। आगे पढ़ ले। उसने कहा, तू बाहर जाकर अपनी सब पड़ोसियों से खाली बर्तन मांग ले आ। कौन सा बर्तन मांग ले आ? और थोड़ा बर्तन नहीं ले आना, थोड़ा बर्तन नहीं ले आना, जा खाली बर्तन लेके आ और थोड़ा बर्तन नहीं लेके आना। और लिखा है कि जो भर जाए उसे अलग रखना। पांचवी आयत को पढ़ें और वहां पर लिखा है पांचवी आयत में, तब वह उसके पास से चली गई और अपने बेटों समेत अपने घर में जाकर द्वार बंद किया। अंडरलाइन। तब वह उसके पास बर्तन लाती गई और वह उड़ेलती गई, तेल उसमें उड़ेलती गई। सुनना जरा ध्यान से और आगे पढ़िए आप लोग, और उसके आगे पढ़िए क्या लिखा है। जब बर्तन भर गए तब उसने अपने बेटे से कहा, मेरे पास एक और बर्तन ले आ। उसने उससे कहा, बर्तन तो नहीं रहा। और लिखा है तेल थम गया। हालेलुया। और तब उसने जाकर परमेश्वर के भक्त को यह बताया और उसने कहा, जा तेल बेचकर अपना ऋण भर दे, जो रह जाए अपने पुत्रों समेत अपना जीवन निर्वाह करना। आमीन कहिए। हम इस घटना को क्यों पढ़ रहे हैं आपके लिए?
कि आप में से कई लोग ऐसे होते हैं जो कर्ज में हैं। तो हमें कौन सी परिस्थितियाँ चाहिए कि जो हम कर्ज से मुक्त हो जाएँ? देखिए, हमने अभी ये पढ़ा कि परमेश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट होता है कि शैतान के कामों का क्या हो। याद रखो कि ये सही है कि शैतान आपकी ज़िंदगी में अगर आप उसे मौका देते हैं तो आपके लिए काम करता है, वो आपको गरीब बना सकता है, वो आपको कर्ज, कर्ज में लेके जा सकता है, आपको मुकदमे से भर सकता है, आपको परेशानियों से वो भर सकता है। पर यह भी सही कि यदि आप परमेश्वर को मौका दें तो आप सबको, आपको इन सब चीज़ों से वो मुक्त कर सकता है। आमीन। और यहाँ पर हम देखें, जिस हम स्त्री के बारे में बात कर रहे हैं प्रियजन, वो एक विधवा स्त्री है, पर उसका पति भविष्यवक्ताओं की आत्मिक सेवकाई में शामिल था। वो इस दुनिया में नहीं रहा, प्रभु ने उसे ऊँचा उठा लिया, पर अब उसकी स्थिति एक कर्ज की स्थिति बन चुकी है और उसके ऊपर कर्ज है। वो कुछ लोगों से कर्ज को लिया है और वो कर्ज लेने वाले उसे बार-बार परेशान करते हैं और कहते हैं कि यदि तू कर्ज नहीं भरेगी तो मैं तेरे बच्चों को गुलामी की दशा में लेके चला जाऊँगा, और इससे वो बहुत परेशानी में है। याद रखिए, ध्यान से सुनिए। पर याद रखो कि वह स्त्री ने कोई ऐसा सांसारिक या कोई ऐसा भौतिकवाद परंपरा को नहीं पूर-, नहीं लागू किया, पर वो आत्मिक दशा का पालन किया। आमीन। कर्ज से मुक्त होने के लिए वो एक आत्मिक परिस्थितियों को अपनाया, जैसा उसका पति रहता था भविष्यवक्ता की सेवकाई में और वो आत्मिक तौर तरीकों के साथ जीता था, उसी तरीके से उसकी पत्नी भी और उसके बच्चे भी आत्मिक दशा में जीने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं। आमीन। जब मांगने वाले, कर्ज लेने वाले उसके पास आते वो बहुत परेशान हो जाती है, पर वहाँ पर हम ये पढ़ लेंगे कि वह स्त्री आत्मिक वातावरण को नहीं छोड़ी और उस आत्मिकता को वह बनाकर रखी, जैसे उसके पति जीवित थे तब भी और उसके पति नहीं है तब भी वो अपनी आत्मिकता को बनाकर रखी। हाँ, सही है कि नहीं? वह कर्ज में थी और उसका जो संबंध था, याद रखिए, उसने अपने आप को कर्ज से, कर्ज के अधीन नहीं किया। हम कहेंगे कि उस संसार की परिस्थिति के अधीन नहीं किया, या अपने आप को सुसाइड नहीं किया कि मैं अब कर्ज कहाँ से दूँगी, मैं कर्ज कहाँ से भरूंगी। वो रो रही थी, हाँ वो रो रही थी, पर वो ये नहीं किया कि वो उसने अपने आप को सुसाइड नहीं किया, अपने बच्चों के साथ कुछ जहर खा के नहीं मरी, परंतु वो निर्णय लेती है कि मैं जिस तरीके से, अ, मेरा पति आत्मिक दशा में था, मैं उसी आत्मिक दशा को अपनी ज़िंदगी में पालन करूँगी, निश्चय ही परमेश्वर हमारी सुनेगा। कहिए आमीन। वह स्त्री क्या करती है? वह स्त्री अपने स्पिरिचुअल फादर को बुलाती है। वो जिसके अंडर में काम करती थी, आत्मिक दशा में रहती थी, जीवन निर्वाह करती थी, आत्मिक रीति से वो उससे बात करती है। हालेलुया। वह किसी संसार के गुरु के पास नहीं जाती है।
या वो अपने शरीर को नहीं व्यापार करती है, वह व्यभिचार नहीं करती है कर्ज को मुक्त करने के लिए, या कहीं पर जाकर वो चोरी नहीं करती है, या वह दारू और शराब या मदिरा बना के नहीं बेचती है, वो कोई ऐसे गलत कदम नहीं उठाती है, पर वो अपने आत्मिक जो उसके गुरु थे एलीसा, उनको वो बुलाती है। हालेलुया। और लिखा है कि जब वो उनसे बात करती है तो उसके आत्मिक गुरु ने कहा कि ये बता तेरे पास अभी क्या है। उसने सुन लिया कि हाँ तू कर्ज में दबी हुई है, बोझ से दबी हुई है, कर्ज, कर्ज वाले तुझे घेर रहे हैं, तुझे परेशान कर रहे हैं, पर मैं तुझसे कहता हूं कि इस समय तेरे पास क्या है। तो उस स्त्री ने कहा कि मेरे पास थोड़ा सा तेल है, हांडी में, हांडी में तेल है। और उसने कहा ठीक है, जाके अपने पड़ोसियों, अपने गांव के जितने भी लोग हैं, तू जितना खाली बर्तन ला सकती है गांव से मांग लिया। पड़ोसी को कहिए खाली बर्तन, भरा नहीं, क्या चीज, खाली बर्तन। परमेश्वर की आत्मा ने क्या कहा? खाली बर्तन मांग लिया। और इस थोड़े से हांडी में जो तेल है, इस पर आत्मिक बल काम करेगा, क्योंकि तूने अपनी जिंदगी में संसार की सहायता नहीं ली, तूने अपनी लाइफ में yeshu mashi की सहायता ली, परमेश्वर की सहायता ली। तू अपने आप को किसी संसार के लिए नहीं बेची, परंतु तूने अपने आप को परमेश्वर के लिए दिया। वो संसार के सहारे पे नहीं रही, परंतु वो खुदावंद के सहारे पे रही। आमीन। और जब वो खाली बर्तन मांग के लेके आती है प्रिय भाईजन, वो थोड़ा सा तेल पूरे खाली बर्तन को भर देता है। आमीन। जितना उसके पास बर्तन था, अधिकाई का बर्तन था, वे सारे बर्तन उस थोड़े से तेल से क्या हो जाते मालूम है? परमेश्वर तो यही आपके लिए भी करना चाहता है। डरो नहीं, डर कर कोई गलत काम मत उठाओ, अपने आप को शैतान के हाथ में फिर मत जाने दो। और अब ये नहीं कहो कि अब मेरे लिए प्रभु कुछ नहीं कर सकते, और आप अपना गुस्सा अपने परिवार के लोगों पर उतारो, ऐसा भी नहीं। भरोसा रखो, हमें उसके लिए अपने हार्ट के अंदर जगह छोड़ना है। अपने आप अपने अंदर परमेश्वर के लिए हमें जगह तैयार करना है। आपके अंदर जब दुष्ट आत्माएं होती हैं, बीमारियां होती हैं, आपके अंदर जब चिंताएं होती हैं, जब वो चिंताएं हटती हैं प्रार्थना से, परमेश्वर की उपस्थिति से जब वो चीजें हटती हैं, तो आप उन खाली जगहों को किससे भरते हैं?
बताइए, यदि हम अपने मन को प्रभु के लिए खाली रखें तो हम में बड़ी तीव्रता के साथ रहना चाहेगा। कहिए आमीन। परमेश्वर जब हमसे मिलता है तो खाली नहीं, पर वो भरपूरी के साथ मिलता है। आमीन कहिए। तो क्या हम मसीह के लिए जगह तैयार कर रहे हैं? वो हम में भरपूरी के साथ मिलना चाहता है, ऐसा आमीन कहिए आप। अगर हम एक वचन को देख ले, भजन संहिता दाऊद क्या कहता है भजन 21 आयत 3 में, यीशु अगर आपसे मिल चुका है तो वो भरपूरी के साथ आपसे मिलेगा, आपकी परिस्थितियों में बदलाव लाएगा तेजी के साथ। आमीन कहिए। अगर वहां हम पढ़े, दाऊद कहता है इक्कीस आयत 3 में, और वहां लिखा है क्योंकि तू उत्तम आशीषें देता हुआ उससे मिलता है। आमीन। उत्तम आशीषें देता हुआ परमेश्वर हम आपसे मुलाकात करता है। इसलिए जब आपके अंदर त-, दुष्टात्माएं होती हैं, बीमारियां होती हैं, आपको छोड़ के चली जाती हैं, उस खाली स्थान को आप फिर से बुराइयों से भरते हैं। उस खाली स्थान को फिर से आप तमाम ईर्ष्या और जलन, तमाम संसार के धोखे से आप उसे फिर भर लेते हैं। और आप कहते हो प्रभु आप मेरे लिए प्रकट नहीं हो रहे हैं। वो नहीं हो सकता क्योंकि आपने उसके लिए जगह नहीं तैयार करके रखा है। आपने उसे खाली जगह नहीं दिया कि वो आप, आप में आकर बैठे, आपके विचारों में आकर बात करे और आपको आशीष दे। याद रखो कि वहां परमेश्वर के आत्मा ने कहा जा खाली बर्तन लेके आ और उस खाली बर्तन में तेल को उड़ेलते जाना। अपने हार्ट के अंदर तैयार करो उसको, अ, वो आए आपके अंदर, उसके लिए जगह तैयार करो। वो आना चाहता है और आप में बसना चाहता है। इसीलिए हम प्रार्थनाओं में आते हैं, इसीलिए हम उसके वचन सुनते हैं, इसीलिए हमारी, हमारी जिंदगी में चंगाई और छुटकारे होते हैं, ताकि वो सर्वशक्तिमान हम में बसने पाए yeshu mashi के नाम से। वो जब आएगा हमारा फैलाव करेगा। आमीन बोलो तेजी के साथ। इसलिए हमें अपने, अ, यहां पर देखिए कि वो अपने आत्मिक गुरु से अपनी मुश्किलों का हल क्या वो शारीरिक दशा में पाई? बोल के बताइए, क्या उस कर्ज से मुक्ति वो शारीरिक दशा से पाई? कौन सी दशा से पाई? तेजी में बोलिए। क्या वो शारीरिक दशा में कर्ज से मुक्ति पाई? उस संकट से वो कैसे मुक्ति पाई? हाथ उठा के बोलो, आत्मिक दशा। क्यों वो किसको अपने पास लेके आई? एक आत्मिक व्यक्ति को है? याद रखना है, न बल से न शक्ति से, पर आत्मा के द्वारा सब कुछ होगा।
आप कुछ भी अपने जीवन में पाना चाहते हो, शारीरिक रीति से नहीं पा सकते। आप यदि मसीह के साथ जी रहे हो और चाह रहे हो कि हमारा घर बन जाए, हम चल के चोरी करें हमारा घर बन जाए, ऐसा कभी नहीं हो पाएगा। या आप गलत तरीके से कुछ प्राप्त करना चाहते हो और अपने आप को बनाना चाहते हो, यह आपके लिए कभी नहीं होगा। लेकिन जिस दिन आप इस विधवा स्त्री के जिंदगी में इसका पति नहीं रहा, पर इसने अपनी जिंदगी में साहस नहीं छोड़ा, अपने आत्मिकता का स्तर बना के रखा, अपने अंदर आत्मिकता के बल को बना के रखा और अपनी जिंदगी में निवारण पाने के लिए अपने आत्मिक गुरु को अपने पास बुलाया। आमीन कहिए। आप ऐसा कर रहे हैं क्या? वह अपने आत्मिक गुरु के पास प्रार्थना पूर्वक गई, प्रार्थना पूर्वक। आमीन। वो निवारण पाना चाहती थी, कर्ज से, कर्ज से मुक्त होना चाहती थी। क्या उसने कोई शारीरिक काम किया? बोल के बताइए, उसने कौन सा काम किया? हाँ, जब वो परेशानी में थी तो वह किसी संसार के गुरु के पास गई? हाँ, किसी वो बड़े आदमी के पास गई? किसी वो नेता के पास गई? वो किसके पास गई बताओ? किसके पास गई बताइए आप? वो एक स्पिरिचुअल मैन, एक आत्मिक व्यक्ति के पास गए। उसका नाम क्या है? एलीसा। किस, क्या नाम है उसका? ये वही एलीसा है जिसने अपने बारह जोड़ी बैलों को त्याग करके अपने आत्मिक पिता के पीछे हो लिया और इसे दुगनी सामर्थ्य मिले। आमीन। आज यही एलीसा इस विधवा स्त्री के जीवन में क्या करता है? एक बड़े चमत्कार को लाता है yeshu mashi के नाम में। हाँ, जब आप आत्मिक नियमों को नहीं छोड़ते हो, आत्मिक नियम पर बरकरार रहते हो, आपके खाली बर्तन भरने वाले हैं। मैं सच कहता हूं, आपके खाली बर्तन भरने वाले हैं। मैं कह रहा हूं, आपके कर्ज, आप कर्ज से मुक्त होने वाले हो yeshu mashi के नाम में। आप बीमारी से मुक्त होने वाले हो yeshu mashi के नाम में। आपके जिंदगी में संकट टलेगा।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएँ ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।